हलो गाइज वेलकम टू माई चैनल मैं हूँ रिचा मैं आज आपके लिए एक रिव्यू करूंगी निविया प्रोड़क का फेज बहुत है यह मैं इसका रिव्यू करूंगी आज मैं आपको बताऊंगे यह कैसा है यह सेंसिटिव स्किन के लिए है और यह मिल्क डिलाइट है यह कैरिंग रोज वाटर है इसमें यह बहुत ही अच्छा है फेजबस यह कितने अच्छी पैकेजिंग है इसकी छोड़ती सी यह 50 ml लाता है और यह आपको 100 ml मिल जाएगा बन फिप्टी का मिलेगा यह उस पर मिल जाएगा आपको फिलिप कार पर और एमेजन पर मिल जाए क्योंकि मुझे अच्छा स्कीन के लिए बहुत ही अच्छा मुझे लगा तो मैंने का चली है इसका पर देते हूं ओर देखते हूं कि आपको पसंद आए या नहीं यह तो आपके उपर है तो यह छोटा सी पैकेजिंग में आता है और इसका बढ़ा भी है और इसके जो फ्रयग्रेंस है बहुत मायल्ड है विल्कों लोग हलकी हलकी बवीट सी है जैसा फेसससे हैं और यह अच्छा एसको भी द्था mixture का पार री और यह बहुत ही अच्छा कर सकते हैं जारें नत्य तो नो अगर जाएं趣 प्रेंडली है आप इसको आराम से अपने बैग में रखे लेके जा सकते हैं यह गिरेगा भी नहीं यह बहुत ही अच्छा फेस बॉस लगा और आपको इसमें आपको जो बिल जाएंगे वोर टाइपस के जो ओईली स्किन के लिए है ड्राय स्किन के लिए है नॉर्मल इसकिन के लिए आपको बीट जर्म्स माला मिल जाएगा इसमें और नॉर्मल स्किन के लिए आपको जैफ्रॉन वाला मिल जाएगा वह मिलेगा आपको और ड्राय स्कि तो आपको यह लेके आप यूज करके देखिए अगर आपको अच्छा लगे तो आप ज़रूर बाइक कर सकते हैं तो देखते हैं इसको यूज कैसे करना यह तो आपको पता ही है लेकर फिर भी आप डेमो में देख लीजिए चलिए देखते हैं किसको यूज कैसे करना है चलिए मैं दिखाती हूं आपको यूज कैसे करना है पहले बैट कर लिया है पारी से चेरी को तो फोड़ा सेक करूंगी सबको पताई होता है कैसे बाउच करना होता है पेश को अने इतना ही लिया है कि यह लेधर ज्यादा नहीं करता है कि इसी दर ऐसे ही रहेगा कि पी बहुत अच्छा करता है यह कि अज़िए दिखते हूं दुल कर आते हूं और बदकाते हूं अब को अधिकि मैं फिच वॉस कर लिया है यह बहुत अच्छा से क्लीन कर देता है एक दम पेश को बहुत ही अच्छा लगता है अंदर से डीप की क्लीन करता है तो आप लोगों ने देख लिया इसका रिव्यू और कैसा है यह यह आपको मैंने बता दिया है अगर यह आपको अच्छा लगे तो आप बाई कर सकते हैं आप लोकल मार्केट से भी ले सकते हैं वेकि अधर लोकल मार्केट से लिया है अगर अगर आपको अगर लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए प्लीज सब्सक्राइब मी और बेल आइकन जो आएगा उसको पी आप प्रेस कर दीजिएगा और जो भी आप नोटिफिकिशन वेल आपके पास होगी फिर अगर आप अगर बेल आइकन पर आप क्लिक करेंगे तो आप जब मैं दूसरा वीडियो अप्लोड करूंगी तो वग